हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में जानेंगे भूमि व्यवस्था अधिनियम की धारा 171 और 169 के बारे में कि इन धाराओं में क्या क्या प्रावधान किया गया है कि कब किसी पत्नी को अपने पति की संपत्ति में कब हिस्सा, उत्तराधिकार, कोई भी अधिकार नहीं मिलेगा। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। और दोस्तों, अगर आपको ज़मीन से जुड़े या इसी टॉपिक से रिलेटेड आपको और भी वीडियो देखने हैं तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में कई वीडियो की लिंकें दी गई हैं, आप वहां जाकर और भी महत्वपूर्ण वीडियो देख सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं।
भूमि व्यवस्था अधिनियम की धारा 171 में 15 प्रकार के उत्तराधिकारी शामिल हैं। अगर कोई भी पुरुष व्यक्ति अपनी संपत्ति निर्वसीयत छोड़ के मरता है तो वह 15 उत्तराधिकारियों में विभाजित हो सकती है। 15 प्रकार के उत्तराधिकारी होते हैं। दोस्तों, बात करेंगे भूमि व्यवस्था अधिनियम की धारा 169 के बारे में। देखिए, धारा 169 में कुछ प्रावधान किए गए हैं कि यह संपत्ति कैसे किस प्रकार उत्तराधिकारियों में विभाजित होगी और कुछ शर्तें लगाई गई हैं, जिनमें से मुख्य शर्तें कुछ इस प्रकार हैं। अगर किसी पुरुष की मृत्यु हो जाती है और उसकी कई विधवाएं हैं, जैसे मान लीजिए 2 विधवाएं हैं या 3 विधवाएं हैं, तो ऐसी स्थिति में उसकी जो निर्वसीयत संपत्ति बची है वह सिर्फ विधवा का उसमें एक भाग होगा और उस एक भाग में से उन सभी विधवाओं को बांटा जाएगा। ना कि जैसे मान लीजिए 2 विधवा हैं तो उसकी 2 संपत्ति 2 भागों में नहीं बटेगी, बल्कि एक ही भागों में बटेगी और उसी एक भाग में से 2 या 3 जितनी विधवाएं हैं उनमें बटेगी। दूसरा जो सबसे महत्वपूर्ण जो बिंदु है वो ये है कि अगर मान लीजिए कोई भी पुरुष है और उसकी मृत्यु हो जाती है तो ऐसी स्थिति में जो उसकी संपत्ति है वो पत्नी को मिलेगी, पत्नी को उस पर पूरा अधिकार है। लेकिन अगर मान लीजिए कोई भी पत्नी दूसरा विवाह कर लेती है या मान लीजिए उस पुरुष की माँ या पत्नी ऐसी स्थिति में दूसरा विवाह कर लेती है तो उस स्त्री को उस संपत्ति में कोई भी अधिकार, कोई भी उत्तराधिकार नहीं मिलता है। और जैसे मान लीजिए उत्तराधिकार मिल भी जाता है और उसके बाद वो विवाह कर लेती है तो ऐसी स्थिति में वह उत्तराधिकार से भी वंचित हो सकती है। जो भी उत्तराधिकार का जो भी अधिकार था, जो भी उस संपत्ति पर अधिकार उसने कब्जा या अधिकार किसी भी प्रकार का प्राप्त कर लिया है तो वो भी उसे वापस करना पड़ेगा। ऐसी स्थिति में उसे उत्तराधिकार लेने का कोई भी अधिकार नहीं है। उत्तर प्रदेश भूमि व्यवस्था अधिनियम की धारा 169 यह प्रावधान करती है, स्पष्ट रूप से प्रावधान करती है, अगर कोई भी मृत पुरुष की माँ या विधवा ऐसी स्त्री अगर पुनर्विवाह दूसरा विवाह कर लेती है तो उसे उत्तराधिकार से वंचित होना पड़ेगा, उसे उत्तराधिकार पाने का कोई भी अधिकार नहीं है। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और इसी प्रकार के और भी वीडियो देखने के लिए वीडियो की डिस्क्रिप्शन में लिंकें दी गई हैं, आप वहां से और भी वीडियो देख सकते हैं जो आपको महत्वपूर्ण जानकारी देंगे। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।